studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की जीत हो चुकी है अमेरिका के अंदर और वो फोर्टी सेवेंथ प्रेसिडेंट बनने जा रहे हैं अमेरिका के, और ये उनका दूसरा टर्म होगा। लेकिन इंपॉर्टेंट ये हो जाता है आप में से जो भी लोग Stock Market में इंटरेस्ट रखते हैं उन सब के लिए जानना कि आखिरकार इसका असर क्या होगा भारत के Stock Market पर। मतलब डोनाल्ड ट्रंप के आने से या फिर कभी भी कोई भी चुनाव होता है अमेरिका के अंदर स्पेशली, तो उसका असर पूरे दुनिया पर होता है। और ऑब्वियसली डोनाल्ड ट्रंप जैसे व्यक्ति जिनका आपको काफ़ी ज़्यादा ब्लैक एंड वाइट देखने को मिलता होगा, मतलब कभी वो कुछ ऐसी चीज़ें कह सकते हैं जिसकी वजह से कई सारे स्टॉक्स को फ़ायदा हो सकता है और उनके द्वारा कई ऐसी चीज़ें कही जाती हैं जिसका डायरेक्ट नुकसान भी होता है। तो भारत के Stock Market के पर्सपेक्टिव से क्या इंपॉर्टेंट है, क्या एडवांटेज है और क्या डिसएडवांटेज है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको यह भी बता दूं कि देखिए studyiq पर हमारा Stock Market Investing का भी कोर्स चलता है। मतलब आप में से जो भी लोग बेसिक से लेकर एडवांस तक की पूरी पढ़ाई करना चाहते हैं, इन्वेस्टिंग के बारे में सीखना चाहते हैं और Stock Market में एक लर्नेड तरीके से चीज़ों में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आप ये कोर्स ले सकते हैं और इसका जो लिंक है वो कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। या फिर आप में से जो भी लोग, अ, अभी Stock Market में एंटर करना चाह रहे हैं, ऑलरेडी एंटर कर चुके हैं, उन सबके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और जो सभी रजिस्टर्ड पर्सन हैं उनके द्वारा ये पूरा कराया जाएगा। And you can simply use this code AnkitLive to get maximum discount. तो चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन सबसे पहले यहां पर समझते हैं कि आखिरकार हो क्या रहा है। देखिए डोनाल्ड ट्रंप की जो जीत हुई है उसके बाद से ही लगातार यहां पर प्रेडिक्ट किया जा रहा था कि आखिरकार इसका असर क्या होगा। और ऑब्वियस सी बात है, अगर आपने देखा होगा कल और आज, तो लगातार दुनिया भर के जो Stock Market हैं वो अलग-अलग तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं। अगर हम भारत की बात करें तो कल आपने देखा एक लंबे समय के बाद एक काफ़ी अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम आया है। मतलब जिस प्रकार से यहाँ पर निफ्टी और सेंसेक्स में उछाल आया, ऐसा लगता है कि लोगों में भी थोड़ी एनर्जी आई है, क्योंकि लगातार यहाँ पर निफ्टी अपना हाई बनाकर, सेंसेक्स अपना हाई बनाकर नीचे आ रहा था। लेकिन जिस तरह से कल एक उछाल आई है, एंड I am sure कि आप में से जो भी निवेशक हैं जो Stock Market में देखते भी हैं उनको काफ़ी एक पॉजिटिव रुझान देखने को मिला होगा। और इन्वेस्टर्स भी लगातार यहां पर अपनी निगाहें टिकाए हुए थे कि आखिरकार क्या होने वाला है इस चुनाव के बाद से। अब यहां पर क्या है, जो एक्सपर्ट्स हैं वो अपनी अलग-अलग राय दे रहे हैं। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि जो ट्रंप की प्रो बिजनेस पॉलिसीज हैं इसकी वजह से कुछ सेक्टर्स को काफी फायदा हो सकता है। वहीं यहां पर एक्सपर्ट्स का यह भी मानना है कि यहां पर जो ट्रंप के द्वारा कंट्रोवर्शियल स्ट्रैटेजीज दी गई हैं, जो कंट्रोवर्शियल बयान दिए गए हैं, उसकी वजह से कुछ सेक्टर्स को यहां पर नुकसान भी हो सकता है। और अगर हम बात करें भारत के पर्सपेक्टिव से, तो यहां पर उन्होंने कई सारी चीजें कही हैं जिसका डायरेक्ट असर भारत के बिजनेसेस को होगा। और ऑब्वियस सी बात है, जब भारत के बिजनेस पर असर पड़ेगा मतलब उनके शेयर प्राइस पर असर पड़ेगा। जैसे कि उन्होंने टैक्स कट की बात की है, इमिग्रेशन कंट्रोल की बात की है। तो यहां पर क्या है ना, जो एक्सपोर्ट ड्रिवन इंडस्ट्रीज हैं भारत के अंदर, जैसे कि IT हो गया, फार्मास्यूटिकल्स हो गया, टेक्सटाइल हो गया, मेटल्स हो गया, उनके ऊपर डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस इसका हो सकता है। वहीं यहां पर बाकी कई इंडस्ट्रीज हैं जैसे oil and gas industries, defence, इनके ऊपर इनडायरेक्ट इफेक्ट हो सकता है, मतलब पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, वो मैं थोड़ा सा आगे आपको बताऊंगा। लेकिन यहां पर एनालिस्ट जो हैं वो इस इंपैक्ट के ऊपर काफी ज्यादा डिवाइडेड हैं। कुछ यहां पर ऐसा कह रहे हैं कि Indian stocks में फायदा होगा, सर्ज होगा, इंडियन स्टॉक बढ़ेगा कम से कम शॉर्ट टर्म में, क्योंकि यहां पर जिस तरह से उन्होंने प्रो बिजनेस पॉलिसीज की बात की, टैक्स कट की बात की, इसकी वजह से हो सकता है कि यहां पर Stock Market में वापस से जो वोलेटिलिटी है वो बढ़ जाए। और जो दुनिया भर के ब्रोकरेजेस हैं उनका भी कहीं ना कहीं हद तक ये कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप का ये जो स्वीप हुआ है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के अंदर, उसकी वजह से यहां पर यूएस के Stock Market में तो बढ़ावत होगी। कल अगर आपने देखा होगा तो कल जो डाउ जोन्स है उसमें दो परसेंट से बड़ा उछाल हुआ है, दो परसेंट से भी ज्यादा आपको उछाल देखने को मिलेगा। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें चाइना की, अगर आप देखोगे तो यहां पर जो हांगकांग का Stock Market है, जो इंडेक्स है हैंगसेंग, वहां पर एक बड़ी गिरावट हुई है, लगभग दो ढाई परसेंट की आपको गिरावट देखने को मिलेगी। और वहीं भारत के Stock Market में कल जो है एक परसेंट से ज्यादा की बढ़ोतरी हुई थी। इसका कारण मैं आपको बताता हूं। एक्चुअली अगर आपने देखा हो, पिछला जो महीना गया था अक्टूबर का, ये भारत के Stock Market के लिए बहुत ही बुरा था। इनफैक्ट इतना बुरा शायद पहली बार ऐसा हुआ होगा लंबे समय के बाद कि एक लाख करोड़ रुपए से ज्यादा जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने भारत के Stock Market से निकाला था। सोच के देखिए, एक लाख करोड़ से ज्यादा। लेकिन अब क्या है कि यहां पर जो डोनाल्ड ट्रंप की जीत हुई है, इसकी वजह से जो पैसा है, जो इन्वेस्टर्स का पैसा चाइनीज Stock Market में जा रहा था, वो वहां से शिफ्ट होके अब वापस से भारत के Stock Market में आएगा। मतलब जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स, एफपीआईज, वो पैसा वापस से लगाएंगे और यहां पर आपको Stock Market में एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। तो अब क्वेश्चन यहां पर यह आता है कि सबसे पहले अगर हम बात करें एडवांटेजेस की, डोनाल्ड ट्रंप की जो जीत हुई है वो भारत के Stock Market के लिए कैसे एडवांटेज हो सकता है, मैं आपको बताता हूं। सबसे बड़ी चीज है यहां पर जो इंडियन सेक्टर्स के अंदर एक्सपोर्ट करते हैं वो बिजनेस को एक बड़ा बूस्ट मिल सकता है। यहां पर अगर हम बात करें जो डोनाल्ड ट्रंप ने टैरिफ लगाने की बात की है, देखो हो सकता है कि कुछ टैरिफ भारतीय प्रोडक्ट्स पर भी लगाया जाएगा, लेकिन एंड I am sure आप सबको पता ही होगा कि जो पीएम मोदी हैं और जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनके बीच की जो दोस्ती है वो काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलती है। तो शायद अगर वो आपस में बातचीत करें, चीज़ों को रिजॉल्व करें तो, तो, तो ठीक है। और वहीं अगर हम चाइना की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप बार बार ये कहते आ रहे हैं चाइनीज़ गुड्स के ऊपर वो अच्छा खासा टैरिफ बढ़ाएंगे, इंक्रीज करेंगे। तो इसका इनडायरेक्ट बेनिफिट किसको होगा? भारत के कंपनीज को होगा, क्योंकि अगर चाइनीज कंपनीज अपने प्रोडक्ट्स को यूएस में नहीं बेच पाएंगी तो कोई ना कोई तो बेचेगा ही। तो यहां पर भारत की जो कंपनीज हैं, जैसे भारत की ऑटो सेक्टर हो गई, सोलर पैनल्स हो गया, केमिकल इंडस्ट्री हो गई, वो यहां पर एक्सपोर्ट करेंगी। तो ये जो सेक्टर्स के शेयर्स हैं उसके ऊपर फोकस करिएगा आप लोग, यहां पर उनको अच्छा खासा फायदा हो सकता है। फिर इसके अलावा यहां पर लो कमोडिटी प्राइसेस की बात कही जा रही है। कैसे? एक्चुअली डोनाल्ड ट्रंप आपने देखा होगा वो क्लाइमेट चेंज जैसी चीजों को रिजेक्ट कर देते हैं और वो फोकस करते हैं फॉसिल फ्यूल के ऊपर। वो कहते हैं कि मैं और ज्यादा ड्रिलिंग कराऊंगा, और ज्यादा ऑयल निकलवाऊंगा, और ज्यादा गैस निकलवाऊंगा। तो अल्टीमेटली इससे होगा क्या कि यहां पर जब ऑयल की सप्लाई बढ़ती है तो आपने अक्सर देखा होगा जो कमोडिटी प्राइसेस हैं वो कम हो जाते हैं और अल्टीमेटली इसका बेनिफिट किसको होगा? भारत की जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं जैसे कि HPCL, BPCL, Indian oil company हो गया, इसके अलावा गैस डिस्ट्रीब्यूटर जो हो गए भारत के अंदर आईजीएल वगैरह, उन सबको ये फायदा हो सकता है। फिर नेक्स्ट यहाँ पर एडवांटेज है वो है आपका इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस ग्रोथ का। अब इसमें क्या है कि डोनाल्ड ट्रंप बार बार यहां पर बात करते हैं कि यूएस को एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग पावर हाउस बनाएंगे। अगर वो इसके ऊपर फोकस करेंगे तो जाहिर सी बात है जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं जो भारत में भी काम करती हैं, जैसे सीमेंस हो गई, क्यूमेंस हो गई, हनीवेल हो गई, हिटाची एनर्जी हो गई, उनको काफ़ी हद तक इसका फायदा होगा। और अल्टीमेटली इससे होगा क्या कि यहाँ पर जो सप्लाई चेन के इस समय चैलेंजेस देखने को मिल रहे हैं वो रिजॉल्व होंगे, वो थोड़ा सा आसान होंगे और इनडायरेक्ट बेनिफिट भारत की कंपनीज को भी होगा। इसके अलावा यहां पर आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप जो है वो डिफेंस इंडस्ट्री, मिलिट्री स्ट्रेंथ की भी बात करते हैं, तो इनडायरेक्ट सपोर्ट भारत की जो डिफेंस प्लेयर्स हैं, चाहे वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हो गई, भारत डायनामिक्स हो गई, उनको भी फायदा होगा। तो आप देखिएगा ये जो स्टॉक्स की मैं बात कर रहा हूं ना, अलग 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 सेक्टर्स की, उस पर अगर आप फोकस करोगे तो वैसा ही आपको वहां पर रुझान देखने को मिल रहा है। फिर इसके अलावा प्रो बिजनेस एनवायरमेंट, यहां पर डोनाल्ड ट्रंप के जीतने की वजह से ऐसा बोला जा रहा है कि बिजनेस एनवायरमेंट बेटर होगा, और जब भी बिजनेस एनवायरनमेंट बेटर होगा मतलब इंडियन स्टॉक जो है उनको भी फायदा होगा, क्योंकि इंडियन बिजनेसेस को भी इसका फायदा होगा। और अल्टीमेटली यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप कॉर्पोरेट टैक्स के रिडक्शन की बात कर रहे हैं, तो इसका अल्टीमेट बेनिफिट जो है भारत को भी काफी हद तक हो सकता है। तो ये तो हमने बात कर ली एडवांटेजेस की, लेकिन ऐसा है नहीं है कि सिर्फ एडवांटेजेस ही होने वाले हैं, यहाँ पर आपको कुछ हद तक डिसएडवांटेज भी देखने को मिलेगा और बड़ी मात्रा में भी हो सकता है। You never know, चीजें काफी तेजी से बदल भी सकती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला है वो है आपका इन्फ्लेशनरी प्रेशर। इन्फ्लेशन का प्रेशर क्यों होगा वो मैं आपको बताता हूं। एक्चुअली बताया ये जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसीज हैं अगर उसको प्रॉपरली इंप्लीमेंट करेंगे तो कहीं ना कहीं यहां पर इंटरेस्ट रेट में इजाफा हो सकता है और अल्टीमेटली जो इंडियन कंपनीज इंपोर्ट कराती हैं और जो यूएस के रॉ मटेरियल पर डिपेंडेंट है काफी हद तक, वो उनको ज्यादा पेमेंट करना होगा और इसकी वजह से उनको नुकसान हो सकता है। जो इकोनॉमिस्ट हैं उनका ऐसा मानना है कि डोनाल्ड ट्रंप बार बार और ज़्यादा स्पेंडिंग की बात करते हैं। वो यहाँ पर बात करते हैं कि जो टैक्स कट है वो यहाँ पर किया जाएगा। अब टैक्स कट किया जाएगा मतलब फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा, फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा मतलब इन्फ्लेशन का ज़्यादा खतरा होगा, और इन्फ्लेशन का ज़्यादा खतरा होता है इसका मतलब आपने अक्सर देखा होगा जैसे भारत के अंदर क्या होता है, जब इन्फ्लेशन ज़्यादा होने लगता है तो आरबीआई क्या करती है, जो रेपो रेट है उसको बढ़ा देती है, तो रेट्स बढ़ने लगते हैं, इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है। तो जब इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो अल्टीमेटली यहाँ पर बिजनेसेस को नुकसान भी हो सकता है। तो इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा खतरा रहेगा डोनाल्ड ट्रंप के आने की वजह से। दूसरा यहां पर क्या है कि डोनाल्ड ट्रंप अपने देश के ऊपर काफी फोकस करते हैं, नेशनलिज्म की बात करते हैं, तो यहां पर इसकी वजह से क्या है, अल्टीमेटली यूएस डॉलर स्ट्रांग होता जाता है, और जब यूएस डॉलर स्ट्रांग होता है तो भारत जैसे देशों को नुकसान होता है। कैसे?
क्योंकि अब देखिए यूएस डॉलर स्ट्रांग हो रहा है मतलब रुपी कमजोर हो रहा है इनडायरेक्टली। अब रुपी कमजोर होगा मतलब क्या है, हम जो भी चीजें इंपोर्ट कराते हैं उसके लिए हमें ज्यादा पेमेंट करना होगा, ज्यादा खर्च करने होंगे। और इसी की वजह से स्पेशली जैसे क्रूड ऑयल वगैरह हम हम मंगाते हैं, हम डिपेंडेंट हैं क्रूड ऑयल के ऊपर, तो भारत को इसका नुकसान हो सकता है जो डॉलर स्ट्रांग होता जाएगा। फिर नेक्स्ट यहाँ पर जो डिसएडवांटेज है वो है आपका मार्केट वोलेटिलिटी। मतलब शॉर्ट टर्म में यहाँ पर बताया जा रहा है कि हो सकता है कि Stock Market में अच्छा खासा वोलेटिलिटी देखने को मिले, ऑल्दो लॉन्ग टर्म में चीजें काफी हद तक सेटल हो जाएंगी। लेकिन मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, डोनाल्ड ट्रंप पिछली बार जब आए थे ना, उनका जो पिछला टर्म था 2017 से लेकर 2021 के बीच में, तब यहां पर जो आ, आ, आपका अमेरिका का Stock Market वो अच्छा परफॉर्म किया था भारत के Stock Market से। जैसे कि वहां का जो आईटी इंडेक्स है दैट इज नैस्डैक, आपको पता ही होगा, डोनाल्ड ट्रंप के दौरान चार साल के दौरान 77% बढ़ा था। वहीं भारत का जो इंडेक्स है निफ्टी, वो सिर्फ 38% रिटर्न दिया था। तो ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि यूएस का Stock Market में ज़्यादा बढ़ोतरी हो सकती है in comparison to Indian stock market. वहीं यहाँ पर इमिग्रेशन को भी लेकर चिंता है काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पर वो इमिग्रेशन की काफ़ी ज़्यादा चर्चा किए हैं कि बाहर से जो लोग आते हैं वो जॉब्स ले लेते हैं अमेरिका के, तो हो सकता है कि यहाँ पर जो एच वन बी वीज़ा का इशू है वो और ज़्यादा बढ़ जाए और भारत के कई सारे जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, कई लोग यहाँ पर काम करने जाते हैं अमेरिका के अंदर, वो शायद उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी और अल्टीमेटली इससे नुकसान जो है भारत की जो आईटी कंपनीज हैं उनको देखने को मिल सकता है। तो ये थोड़ी सी चिंता की बात है। और लास्ट में यहाँ पर जो एक और सबसे बड़ा ट्रबल हो सकता है भारत के लिए वो है आपका टैरिफ। मान लो अगर, जैसे कि पिछली बार आपको याद होगा डोनाल्ड ट्रंप ने काफ़ी ये चीज़ कहा था पिछले टर्म में कि भारत हार्ले डेविडसन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा टैरिफ लगाता है, चार्जेस लगा देता है, जिसकी वजह से यूएस के प्रोडक्ट्स भारत के मार्केट में एंटर नहीं कर पाते हैं। तो अगर मान लो डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन भारत के प्रोडक्ट्स के ऊपर टैरिफ लगाते हैं तो इसका नुकसान किसको होगा? भारत की वो कंपनीज जो एक्सपोर्ट करती हैं। अब भारत की कौन सी कंपनीज एक्सपोर्ट करती हैं? जैसे आईटी कंपनीज हो गई, फार्मास्यूटिकल कंपनीज हो गई, टेक्सटाइल कंपनीज हो गई, उनको यहाँ पर काफ़ी हद तक नुकसान हो सकता है। ऑल्दो यहाँ पर यह भी हो सकता है कि चाइना से चीज़ें डाइवर्ट भारत की तरफ हो जाएं और भारत की कंपनीज को फायदा भी हो जाए। अल्टीमेटली डिपेंड करता है, अब ये आगे आने वाला समय बताएगा कि यहाँ पर डोनाल्ड डोनाल्ड ट्रंप एग्जैक्टली करते क्या हैं। और आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो एक Stock Market के पर्सपेक्टिव से चीज़ें थी वो आपको समझ में आई होंगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इकोनॉमी का, क्या बता सकते हो इकोनॉमी के अंदर जो शैडो बैंकिंग सिस्टम, उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें आती हैं आपको बताना है, कौन सा ग्रुप इसमें सबसे सटीक बैठता है शैडो बैंकिंग सिस्टम में। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ है तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
दोस्तों, क्या आप Stock Market में इन्वेस्ट करना चाहते हैं लेकिन आपके पास सही गाइडेंस नहीं है? तो studyiq लाया है एक ऐसा कोर्स जहां पर बेसिक से लेकर एडवांस तक की पूरी पढ़ाई हमारे सेबी रजिस्टर्ड एक्सपर्ट के द्वारा कराई जाएगी, ताकि सही तरीके से आप Stock Market में इन्वेस्ट कर सकें। ज्वाइन करने के लिए इसका जो लिंक है वो कमेंट में दिया हुआ है, वहां पर जाकर आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट इस पूरे कोर्स पे ले सकें।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।